हे गाइस, आप लोगों ने हमारा पहला वन शॉट वीडियो देख लिया होगा reproduction in organism के ऊपर, और तो और आप लोगों को पीक्यूज भी मिल चुके होंगे हमारे टेलीग्राम हैंडल पे। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और टेलीग्राम हैंडल के लिंक पे क्लिक कीजिए और सारी फ्री चीजों का लुत्फ उठाइए। फ्री पीपीटीज, उसके बाद पीक्यूज, उसके video solution, test series, one shot videos, सब कुछ, and that too absolutely free. So चलो गाइज, ये जो चैप्टर था मैंने आपको पहले ही बताया था, इसमें बहुत सारी छोटी-छोटे बहुत सारे कंपोनेंट्स है, अलग-अलग चैप्टर से, from your 11th standard, from your different chapter of your 12th standard. तो इसमें सब कुछ मौजूद है, ठीक है। मुझे पता है कि जैसे ही पढ़ लिया है तो उसको solve करने का कीड़ा तो है, ठीक है, और उसी कीड़े को solve करते करते थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स भी आए होंगे, तो वो सारे कीड़ों को निकालने का काम अब हमारा, ठीक है। So that's why we are doing this solution Keeda. Let's start and let's try to understand and let's try to solve each and everything. चलो, यहां पे बताया गया है ये जो टर्म है क्लोन, ओके, हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बच्चों को क्यों नहीं बोल सकते? ऐसा तो क्या होता है कि हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बच्चों को क्लोन्स नहीं बोल सकते? The first thing, offspring do not possess exact copies of parent DNA. बिल्कुल सही, जो ऑफस्प्रिंग होते हैं they do not possess exact copy of their parents. पर क्लोन क्या होता है? क्लोन का मतलब होता है they are the exact copy of the parents. But sexual reproduction कैसा देता है? It is a combination of a female and a male. तो दोनों का कॉम्बिनेशन है ये। तो ऑफ कोर्स इसमें एग्जैक्ट कॉपी तो बिल्कुल नहीं बनने वाला, इसलिए हम वर्ड क्लोन नहीं डाल सकते, ठीक है। तो चलो यार, पहले ही मिल गया मुझे आंसर, इसमें मुझे आगे अब पढ़ने की जरूरत ही नहीं। ओके, <clears throat> नेक्स्ट, यहां पे बताया गया कि कुछ कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं और इसमें से मुझे फाइंड आउट करना है कि भाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के रिलेटेड कौन से स्टेटमेंट है। So sexual reproduction does not always require two individual. देखना बहुत ही बहुत ही ट्रिकी सा, अ, शब्द है। यहां पे बताया टू इंडिविजुअल की जरूरत नहीं पड़ती, पर सर आपने तो बताया है कि sexual reproduction is biparental. अब बायपेरेंटल का मतलब हो जाता है कि इसमें दो पेरेंट्स की जरूरत है, यस और नो, दो पेरेंट्स की जरूरत है। बट दो पेरेंट्स में I basically mean to say कि I need a female reproductive system and a male reproductive system. उसके लिए दो अलग-अलग बॉडीज की बात नहीं की थी, मेल और फीमेल की आवश्यकता है, पर वो यदि एक ही Organism में हुआ तो हमने वो चीज सीखी थी, है ना, बिल्कुल ये चीज सीखी थी हमने। हमने उसको बोला था हर्माफ्रोडाइट।
फोरोडाइट, उसको क्या बोलते हैं गाइस? हर्माफ्रोडाइट बोलते हैं। अब हर्माफ्रोडाइट क्या होता है? एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो इंडिविजुअल एक ही है पर उसके अंदर दोनों सेक्स मौजूद है, मेल पार्ट भी मौजूद है, फीमेल पार्ट भी मौजूद है, तो एक इंडिविजुअल में दो सेक्स हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा दो अलग-अलग इंडिविजुअल हो, नहीं, एक इंडिविजुअल में भी दो सेक्स हो सकते हैं। सो ये वाला स्टेटमेंट मुझे कहीं ना कहीं करेक्ट लग रहा है। Next, sexual reproduction generally involve gametic fusion. कायदे सर सी बात है यार, गैमेट्स तो बनता ही है। हमने पहले ही देखा था कि there will be a male gamete जो कि हैप्लॉइड होगा, female gamete which will be diplo which will be haploid again, दोनों एक दूसरे से फ्यूज होंगे और बनेंगे डिप्लॉइड जाइगोट, और ये गैमेटिक फ्यूजन होता ही है। So your second option is also correct. कुछ मैच खा रहा है क्या? ऑफ कोर्स आंसर बी। चलो भैया आगे देखते हैं, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है ये वाला, मुझे बड़ा पसंद आया, ठीक है। यहां पे ऐसा बोला गया कि भाई मेल गैमेट जो है उसमें 12 क्रोमोसोम है, ठीक है, कोई वांदा नहीं, हम लोग ऐसा काउंट कर लेते हैं कि भाई मेल गैमेट है और उसमें कितने क्रोमोसोम है, 12 क्रोमोसोम है। अब, अब, अब जरा हम, हम अपने आप को सोच लेते हैं कि भाई हम मेल जब स्पर्म प्रोड्यूस करता है उसमें 23 क्रोमोसोम होता है, तो फीमेल में भी कितने होने चाहिए? हम, मैंने क्या बताया हमेशा कि भाई फीमेल में भी हमेशा उतने ही क्रोमोसोम होने चाहिए जितने कि स्पर्म में है। हाँ जी बिल्कुल, हमारे मेल के स्पर्म में 23 क्रोमोसोम होते हैं, फीमेल के एग में भी 23 क्रोमोसोम होते हैं। वही चीज यहां पे अप्लाई कीजिए, ठीक है। कैसा लिखा हुआ है कि भाई मेल गैमेट में 12 क्रोमोसोम है तो chromosome number of female gamete कितना होगा? फीमेल गैमेट में भी 12 ही होंगे। हाँ जी, तो ये लो भैया फीमेल में 12। चलो यहां पे ऑप्शन ए और सी दोनों मुझे दिख रहा है। जाइगोट का क्या होगा? ऑफ कोर्स 12 12 जुड़ के बनेंगे 24। चलो भैया 24, ए और सी अभी भी मैच खा रहा है। और the cells of the seedling, the cells of the seedling, again जो सीडलिंग होंगे जो उसका धीमे धीमे ग्रो करेगा तो उसमें भी क्रोमोसोम नंबर अपने सेम ही देखेंगे, that will be your 24, so your answer will be C. Hello next, the statement given below describe certain features that are observed in the pistil of flower. Pistil मतलब they are basically talking about the female part. वापिस से बता दूं, ये जो है ये आपका चैप्टर नंबर 2 से बिलोंग करता है, ये वाला आपके चैप्टर नंबर 2 से बिलोंग करेगा। तो यदि आपको ये अच्छे से समझना है वो अपने नेक्स्ट इसी, इसी हफ्ते के अंदर अंदर ये सीख लेंगे, ठीक है। सो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, सो स्टे ट्यून्ड। बट अभी फिलहाल पे इसको solve करते हैं। Pistil have many carpel. Pistil is basically a gynoecium, और गाइनोशियम में बहुत सारे फीमेल पार्ट होती है जिसको बोलते हैं कार्पल। ये स्टेटमेंट मेरे को करेक्ट लगा। Each carpel have more than one ovule. कायदे सर सी बात है, एक फीमेल के अंदर जब बात करें ओव्यूल की तो बहुत सारे ओव्यूल हो सकते हैं, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। 1 और 2 अगेन वापस से मुझे करेक्ट दिख रहा है, so my answer will be A. यदि आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता चला है तो आप इसका टेंशन मत लीजिए, ये चैप्टर 2 का क्वेश्चन है, ठीक है। ये सिर्फ आपको छोटा सा छोटा सा लाइक बोलते हैं ना कि यार आपको टेस्ट किया गया है कि भाई आपको आ रहा है या नहीं आ रहा है। सो यस, अब बाकी सारे चैप्टर से वाकिफ हो या नहीं हो, एक छोटा सा जस्ट लाइक डराने के लिए थोड़े बहुत दूसरे चैप्टर के डाले गए। So we will clear this in our next chapter. Let's move to the next point. बाकी क्वेश्चन जेन्युइन है, काफी इजी है। The appearance of the vegetative propagules, vegetative propagules मतलब the unit of vegetative propagation, unit of vegetative, vegetative propagation, ठीक है। सो, उसमें बताया गया है कि the node of the plant such as the sugar cane and ginger, मतलब हम लोग देखते हैं कि भाई जो शुगर केन और जो जिंजर है उसमें से ना छोटा सा बर्ड निकलता है। यस, मैंने आपको बताया था एक छोटा सा बर्ड निकलता है और वो बर्ड धीमे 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 ग्रो होता है और एक पूरा का पूरा प्लांट बनने की काबिलियत रखता है। सो, मतलब कि वहां पे एक ऐसे सेल्स है जिसमें high rate of cell division possible है। यस और नो? ये सब चीजें मेरे दिमाग में धीमे धीमे घूम रही है। तो बताया गया है कि ये नोड्स में एग्जैक्टली क्या होता है। Talking about the type of cells जो प्लांट में मौजूद है, that is the first one which is called as your meristematic cell. Okay, ये एक सेल्स मौजूद रहती है, और दूसरा जो होता है that is basically called as your permanent cells. ये दो सेल्स मौजूद है और जिसमें से मुझे पता है कि ये जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स है they show active cell division, तो मतलब इसके अंदर सेल डिवीजन तगड़ा होता है। सो, यदि इसमें सेल डिवीजन तगड़ा होता है, so what I can do is, मुझे ऐसा ऐसा पता चल गया कि उस नोड्स में मेरिस्टेमेटिक सेल्स होते होंगे, इसलिए ज्यादा सेल डिवीजन, ज्यादा सेल डिवीजन फटाफट करके बर्ड ग्रोथ, बर्ड, बर्ड ग्रोथ से सीधे shoot growth. So my answer will be B, nodes have meristematic cells. Easy. Offspring formed by sexual reproduction, जो बच्चे बनते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से, उनके अंदर वेरिएशन देखने को, okay, exhibit more variation than asexual. Asexual में वेरिएशन नहीं होता क्योंकि मैंने पहले ही बताया एक पेरेंट होता है, उसी पेरेंट को स्प्लिट करके बच्चे बनते हैं। बट सेक्सुअल में male part female part fuse होकर नया कुछ बनना, सो ऑफकोर्स ही बात है वेरिएशन तो रहेगी। अब इसको जरा समझते हैं, sexual reproduction is lengthy process, इसीलिए क्या वेरिएशन होता है, ये कौन सा, ये कोई पॉइंट नहीं है भाई, इसको मैं कैंसिल करता हूं। Gametes of parents are qualitatively different from genetic composition. Yes, ये बात सही है। मेरे मम्मी के जो जेनेटिक क्वालिटीज होगी और मेरे पापा के जो जेनेटिक क्वालिटीज होगी वो अलग होंगे और वो दोनों फ्यूज होके फाइनली हम लोग देखते हैं बेबी बन रहा है। सो ये वाला स्टेटमेंट कतई सही है, ठीक है। Next, There is no natural death in single cell organism. लो भैया, ये PPT में साफ साफ लिखा हुआ है, ये इसी चैप्टर के बेसिस एकदम कोर क्वेश्चन पे से आप, अ, काउंट कर सकते हो कि इसको एकदम कोर क्वेश्चन पे से रखा गया है, ठीक है। यहां पे लिखा हुआ है कि भाई natural death, no natural death in single cell organism. हमें ये, ये चीज मैंने साफ साफ बोली कि भाई नेचुरल डेथ नहीं होती इनकी, ठीक है। हम लोग देखते हैं यहाँ पे एग्जांपल दे दिया है अमीबा के बारे में और सम बैक्टीरिया के बारे में भी बताया गया है, because they can not reproduce sexually. ये कौन सी बात है भाई, ये कोई मतलब का नहीं है, ओके <laughs> क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से भी तो डेथ होती है। Now they reproduce by binary fission, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। देखने जाए तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि एक पेरेंट है वो डिवाइड होके दो सेल में कन्वर्ट हो रहा है और वो दो बच्चे बन रहे हैं। ये कहीं ना कहीं मेरे को करेक्ट लग रहा है, but let's read the other option also. Parental body is okay distributed among the offspring, ये मोस्ट प्रोबेबल आंसर है, मोस्ट प्रोबेबल, क्योंकि जरा सोचिएगा, जरा ध्यान से सुनिएगा। हम लोग देखते हैं they reproduce by binary fission. क्या ऐसा जरूरी है कि अमीबा सिर्फ और सिर्फ बाइनरी फिजन करता है? मैंने पढ़ाया था कि जो अमीबा होते हैं वो दो चीजें कर सकती है। First one is the binary fission and the second one is called as your multiple fission. ये दोनों ही चीजें आपकी अमीबा कर सकती है, बट यहां पे सेकंड ऑप्शन बहुत स्पेसिफिक हो गया है कि भाई सिर्फ बाइनरी फिजन के वजह से ही नेचुरल डेथ नहीं होता। ऐसा किसने बोला? और भी बहुत सारे एसेक्सुअल मेथड्स है, right? So I am looking to the more probable answer. B गलत नहीं है, but C is much better. So मैं इधर parental body is distributed among the offspring, मतलब कि जो पेरेंट की जो बॉडी होती है वो बच्चों में स्प्लिट कर दी जाती है, इसीलिए उनकी कोई डेथ नहीं है, नेचुरल डेथ नहीं है, ठीक है। ये आंसर करेक्ट लग रहा है, most probable. Okay, next thing, identify the incorrect statement. भैया जी ओहो, in asexual reproduction the offsprings produce are morphologically and genetically identical. बिल्कुल मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली asexual reproduction में आइडेंटिकल होता है, बिल्कुल ये स्टेटमेंट मुझे करेक्ट साउंड कर रहा है। Second, zoospores are sexual reproductive structure. Last slide पे जाइए, लास्ट सेकेंड स्लाइड पे जाइए, PPT के लास्ट सेकेंड स्लाइड पे, वहां पे मैंने लिखा हुआ है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ये एक मीडियम है। यस, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ये एक तरीका है जहां पे हम देखते हैं कि they basically produces this zoospores. So zoospore तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करता है, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। So my option will be B. Next, क्यों पढ़ना है, पढ़ना ही नहीं है। Next, the number of chromosome in the shoot tip of the maize. Okay, shoot tip मतलब यहां पे एक नॉर्मल, नॉर्मल मेरिस्टेमेटिक सेल के बारे में बात हो रही है, कोई गैमेट फॉर्मेशन की बात नहीं हो रही है, नॉर्मल सेल्स, उसके अंदर 20 क्रोमोसोम है।
The number of chromosome in microspore mother cell. अच्छा एक चीज बता देता हूं, ये भी कहीं ना कहीं आपका चैप्टर नंबर 2 है, ठीक है, तो इसके बारे में भी हमें पढ़ना है, सो डोंट वरी, इसका पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन वापस से नेक्स्ट चैप्टर पे अपने सीखेंगे, that you, you will be cleared within this week, ठीक है। सो ये माइक्रोस्पोर मदर सेल बेसिकली एक ऐसा सेल होता है जिससे आगे चल के पोलन ग्रेन बनते हैं, आगे चल के, अभी नहीं, ठीक है, अभी नहीं, आगे चल के पोलन ग्रेन्स बनते हैं। सो, अभी वो कैसे होंगे, अभी वो एक नॉर्मल सा सेल है, नॉर्मल सा प्लांट बॉडी का सेल है। तो यदि नॉर्मल सेल्स में 20 क्रोमोसोम रहते हैं तो ये माइक्रोस्पोर मदर सेल में भी 20 क्रोमोसोम्स ही होंगे। जब वो पोलन ग्रेन में कन्वर्ट होगा with the help of meiosis, तब मैं देखूँगा पोलन ग्रेन में 10 क्रोमोसोम होंगे, पर अभी फिलहाल में वो एक नॉर्मल सा सेल है। सो इसका आंसर होगा 20। चलो भैया next, asexual reproduction is common. Hmm, asexual reproduction किसमें सबसे कॉमन होता है, ये चीज भी मैंने साफ-साफ शब्दों में लिखा हुआ था, तो चलो देखते हैं क्या है। Among single cell organism only, ये ओनली बोल के गलत कर दिया यार, खाली सिंगल सेल में थोड़ी होता है। मैंने बताया था कि थोड़े बहुत प्लांट्स में होते हैं और जो वेरी स्मॉलर सिंपलर एनिमल्स है उनमें भी होता है। मैंने ऐसा बताया था कि हाँ यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ये बात सही है, बट कुछ कुछ प्लांट्स में, कुछ कुछ एनिमल्स में, लोअर कैटेगरी वाले ऑर्गेनिजम्स में ये चीज होता है। तो जरा वो ऑप्शन ढूंढते हैं। अमोंग प्लांट्स ओनली गलत, ये भी गलत, ओनली बोल दिया था इसलिए। Okay, among single cell organism ये ठीक है, but plant and all animals, वापस से ऑल एनिमल्स बोल के मेरा इच्छा मार दिया है। Okay, among single cell animals, हाँ जी, plants and animals with simple organisation, ये परफेक्ट लग रहा है, एकदम परफेक्ट साउंड कर रहा है, मेरे PPT के वर्ड से मैच कर रहा है, एनसीईआरटी के वर्ड से मैच कर रहा है, सो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, यहां पे बोला गया है कि ये सब क्या है, A B C D, G yes, ये तो हमारा पोटैटो है, है ना, ये तो पोटैटो है। पोटैटो में क्या बनता है, पोटैटो में बनता है ट्यूबर, ठीक है, ये ट्यूबर किसका है, ये ट्यूबर वर्ड जो है पोटैटो का है। तो मेरा ऑप्शन फर्स्ट और लास्ट ये दोनों मैच खा गए। Let's see to the next one. Ginger, ginger है ये, जिंजर में होता है राइजोम, जी ठीक है, चलो सेकंड वाला भी मैच खा रहा है, मान लेते हैं। ओके, ये जो है ये अगेवी है, राइट, ये क्या है, ये अगेवी है, और अगेवी में क्या बनता है, बल्बिल्स बनते हैं। ये चीज मैंने लिखवाया था कि अगेवी में बल्बिल्स बनते हैं। So my option which is matching now is your last वाला, है ना। और ये तो ब्रायोफाइलम है, the last one is the bryophyllum, जो जिसको अपने एडवेंटिटियस बर्ड बोलते हैं, ठीक है, लीफ बर्ड। चलो भैया ऑप्शन मिल गया। नेक्स्ट, Okay, which one of the following plants do not show clear cut vegetative propagation, reproduction and senescent phase? कौन से प्लांट है? हमने, मैंने तीन कैटेगरी बताई थी, ठीक है। मैंने बताया था पेरिनियल, उसके बाद एनुअल और बाइनियल, ठीक है। तो ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे है, पर किसमें नहीं पता चलता, पूछा गया किसमें नहीं आइडेंटिफाई कर सकता, वो भी मस्त स्टेटमेंट में लिखा हुआ है। पढ़िए पीपीटी को ध्यान से, वीडियो को ध्यान से देखिए, your answer will be A. इसमें कुछ दूसरी ऑप्शन ही नहीं है भाई। ओके, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन किस किस में हो सकता है? पोटैटो में, हाँ जी, ट्यूबर के हेल्प से हो रहा है, शुगर केन में भी है, बनाना, जिंजर बिल्कुल है, दालिया, ओके, रोज, बिल्कुल सारे के सारे, सारे के सारे आंसर करेक्ट है, ठीक है। Next, which one of the following statement is false? कौन सा स्टेटमेंट गलत है? बैम्बूज जो है वो once in a life time produce करता है, बिल्कुल परफेक्ट, परफेक्ट स्टेटमेंट है भाई, ठीक है। 50 से 100 साल का उम्र होता है, बहुत सारे बच्चे प्रोड्यूस करता है और फिर मर जाता है, परफेक्ट स्टेटमेंट है, मुझे इससे कोई गुंजाइश नहीं, करेक्ट है। Next, in animals the juvenile phase is followed by morphological and physiological change to the active reproductive behaviour, ये भी परफेक्ट है। जुवेनाइल के बाद, जुवेनाइल के बाद रिप्रोडक्टिव फेज आता है, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। Third state, third point, the reproductive phase is of same duration in all organism, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत, ये कोई बात ही नहीं होती भाई, हर एक ऑर्गेनिज्म के अपने अपने रिप्रोडक्टिव फेजेस होते हैं, उसका ड्यूरेशन सबका अलग-अलग होता है। सो थर्ड ऑप्शन मुझे गलत लगा और मुझे गलत वाला ही बताना है, ऑप्शन सी खत्म। Next, the transformation from a single cell, okay single cell मतलब मैं ऐसा मान लेता हूं कि ये हमारा जाइगोट है, इनटू एन एडल्ट, ठीक है भाई, जाइगोट को हमें एक एडल्ट में कन्वर्ट करना है with many different kind of cells. Many different kind मतलब एक सेल जब अलग-अलग सेल्स में कन्वर्ट होता है, that is basically called as your cell differentiation, है ना। इसको क्या बोलते हैं? Cell differentiation. चलो भैया, ओके, तो सेल डिफरेंशिएशन जब होता है तब एग्जैक्टली होता क्या है, इंसान बड़ा होता जाता है। ऐसा नहीं कि मैं इवॉल्व हो रहा हूं, मैं अपने आप को ऐसा नहीं बोल सकता कि मैं पनप रहा हूं, नहीं, है ना। तो इवोल्यूशन तो नहीं है, ना ही मैं कोई चीज का एडेप्टेशन कर रहा हूं, ना ही मैं अभी इनहेरिट कर रहा हूं, मैं सिर्फ अभी बड़ा हो रहा हूं, मैं सिर्फ अभी डेवलप हो रहा हूं। यस, ठीक है, जब मैं एक छोटे से जाइगोट से बड़ा हो रहा हूं तो that is basically called as development. बहुत easy answer. Next, the fungi are usually, fungi generally कैसे होते हैं? फंगाई के बारे में बात करूं तो बहुत अलग-अलग प्रकार के हैं, यूनिसेल्युलर भी है, मल्टीसेल्युलर भी है। इधर मैं आपको बता दूं तो पैरासाइट जो होते हैं वो, वो होते हैं जो जिंदा ऑर्गेनिज्म में से न्यूट्रिशन एब्सॉर्ब करते हैं, और सेप्रोफाइट बेसिकली वो होते हैं जो डेड बॉडी में से न्यूट्रिशन एब्सॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो पैरासाइट का वापस से ये इस चैप्टर से कोई खास लेना देना नहीं है, ठीक है। ये हम लोग देखते हैं कि वापस से इलेवेंथ स्टैंडर्ड की तरफ यदि आप फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में पहुंच जाओ तो वहां पे इसके बारे में बताया गया है। तो भाई कभी भी आप पैरासाइट्स के बारे में बात करो वो जिंदा ऑर्गेनिज्म में से न्यूट्रिशन लेता है। सो इसका एक एग्जांपल दे देता हूं, that is your Candida.
आपने शायद सुना होगा चमड़ी के ऊपर वो फंगल ग्रोथ हो जाता है, ठीक है, तो वो हमारे बॉडी में से न्यूट्रिशन ले रहा है, सो यस कैंडिडा। और सेप्रोफाइट मतलब हो जाता है डेड बॉडी में से न्यूट्रिशन लेना। The best example is your mushroom. Mushroom जो होते हैं ना वो डेड बॉडी में से न्यूट्रिशन चूस लेते हैं, ठीक है, जहां पे भी मरे मुर्दे डेड बॉडी है, तो your answer will be A. Next mycelium, again वापस से ये भी इस चैप्टर का नहीं है, ठीक है, ये भी इस चैप्टर का क्वेश्चन नहीं है। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन स्टैंडर्ड इलेवेंथ, हम लोग देखते हैं कि माइसीलियम किसमें देखा जाता है, तो माइसीलियम बेसिकली देखा जाता है ब्रेड मोल्ड में, ब्रेड मोल्ड में। अब बोला जाएगा ब्रेड मोल्ड कहां होता है भाई, वो जो ब्रेड के ऊपर जो फूग लग जाती है ना, जब ब्रेड सड़ जाता है तो फूग लग जाती है, ठीक है, तो वो एक्चुअली देखने जाए तो है आपका fungus. So your answer will be B. Next, which part of the angiosperm is equivalent to megasporophyll in Cycas? Okay, megasporophyll मतलब मेगा वर्ड कभी भी सुनोगे, वापस से ये जो शब्द है ये शब्द आप सुनोगे चैप्टर नंबर टू पे फिर से, ठीक है, क्लियर कर लेंगे, चिंता नहीं करें, चिंता नहीं करें, यदि नहीं आया तो चिंता नहीं करें, ठीक है। तो ये बेसिकली एक फीमेल पार्ट को रिप्रेजेंट करता है, तो स्टेमन ये तो मेल पार्ट है, ये गलत, ठीक है। फिर उसके बाद सेपल पेटल ये भी गलत है, ये कोई female part, carpel, carpel is a female part, okay, carpel is a female part, so my answer will be D. चलो next, hoof, heterospory, yes yes yes, ये ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हेट्रोस्पोरी, हेट्रो मतलब हो जाता है डिफरेंट, है ना, हेट्रो मतलब हो जाता है डिफरेंट, अलग अलग स्पोर के साइज, नाम से ही पता चल गया यार इसमें तो कुछ है नहीं, क्या कौन सा ऑप्शन मैच खा रहा है, C small and large spores, कुछ छोटे होंगे कुछ बड़े होंगे स्पोर्स, खत्म। Next, the accessory whorls are absent in flowers. Okay, accessory whorls में आते हैं आपके कैलेक्स और कोरोला। एक्चुअली फ्लावर के चार वोल्स होते हैं, कैलेक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम। वापस से ये चैप्टर नंबर टू, ठीक है, टेस्ट कर रहे हैं भाई, टेस्ट कर रहे हैं कितना आता है, ठीक है, ताकि आपको डर रहे कि हाँ यार मुझे सेकंड चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। चलो देखते हैं, यहां पे अपने देखते हैं जब इसमें नहीं होता तो उसको क्या बोलते हैं, सीधे मैं आंसर दे दे रहा हूं, ठीक है, डाइक्लेमाइडिस। देखेंगे अपने इसके बारे में। Embryo sac, again chapter number two, embryo sac के बारे में ध्यान से पढ़ेंगे। देखिए मैंने बहुत सारी चीजें रिप्रोडक्शन के बारे में बात करें तो मैंने फर्स्ट चैप्टर में नहीं बताया और उसकी अभी रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि हम लोग सेकंड चैप्टर में उसको क्लियर करने वाले हैं। जैसे कि अभी ये आ गया भाई, एम्ब्रियो सैक कहाँ पे होता है, एम्ब्रियो सैक फीमेल के अंदर होता है। आप यदि एम्ब्रियो सैक को देखोगे तो एम्ब्रियो सैक के अंदर ऊपर की तरफ तीन सेल्स होते हैं, नीचे की तरफ दो, उसके ऊपर एक, फिर उसके बाद बीच में दो न्यूक्लियस होती है, ठीक है। तो यहाँ पे एक न्यूक्लियस, दो न्यूक्लियस, तीन न्यूक्लियस, ये हो गया आपका चौथा, ये हो गया आपका पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, आठ न्यूक्लियस है ये एम्ब्रियो सैक में, ठीक है। तो चलो आठ न्यूक्लियस तो ठीक है, पर सेल्स कितने हैं काउंट कर लेते हैं, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स और ये दोनों मिला के, सब कुछ मिला के ये हो गया सातवां। तो सेवन सेल एट न्यूक्लियस वाला स्टेज यहां पे हो चुका है खत्म। ये है हमारा लेवल वन, ठीक है। लेवल वन में नॉर्मली बहुत सारी चीजें, बहुत सारे अलग-अलग चैप्टर्स का मिश्रण था, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बनाया गया था क्योंकि दूसरे चैप्टर है तो आपको थोड़ा सा तो डर लगा होगा, बट आप चिंता मत कीजिए, जो क्वेश्चंस बिल्कुल इस चैप्टर से थे वो एकदम इजी थे, जो लिटरली इस चैप्टर से थे बहुत ही ज्यादा सिंपल था। स्ट्रेट अवे जो पीपीटी की लाइंस थी उसी के ऊपर से क्वेश्चन थे। बात करेंगे level two, let's see, let's move for level two. चलो देखते हैं। यहां पे लिखा है इन ऑल द मेथड, सारे मेथडों के बारे में बात की जा रही है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो उसमें होता क्या है हम देखेंगे कि हाँ जी ऑफस्प्रिंग बनता है but which are genetically identical. ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट, पहले ही स्टेटमेंट में मुझे आंसर मिल चुका है। Next, the common method for the asexual, common method, कभी भी ये चीज सुनो, कॉमन मेथड सबसे ज्यादा क्या होता है, तो regeneration is not a very common method, ठीक है। यस, बडिंग इज अ, बडिंग बहुत जगह देखने को मिल जाती है, budding is one of the most common asexual mode of reproduction. Next, as a result of binary fission, जब बाइनरी फिजन होता है तो कितने बच्चे बनते हैं एक फिजन से, एक फिजन से कितने बच्चे बनते हैं? मैंने आपको लर्न करवाया था कि बाइनरी का मतलब हो जाता है टू, ओके, दो में ब्रेक डाउन होना, तो मतलब एक पेरेंट से दो ऑफस्प्रिंग बनेंगे, मतलब दो बेबीज बनेंगे, सो ऑफ कोर्स ही बात है, आंसर है two. Next thing, which type of reproduction is found in hydra? Hydra के बारे में बात करें, बहुत ही नकटा बंदा है, बहुत कुछ कर सकता है, ठीक है। It can show both sexual as well as asexual reproduction. Asexual में भी वो बर्डिंग भी कर पा रहा था, फ्रेगमेंटेशन भी कर पा रहा था, सो हाइड्रा को बढ़ने के लिए कुछ कोई नहीं रोक सकता। Next, what is the mode of reproduction in amoeba? Amoeba मैंने बताया था कि उसमें दो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन साफ साफ बताया था, एक जब कंडीशन सही होता है तब, और दूसरा जब कंडीशन सही नहीं होता है तब। That is your binary fission and multiple fission. B. चलो next, which of the following are exclusively, जैसे ही एक्सक्लूसिव बोला है ना, मेरे दिमाग में चल रहा है मैमल्स, बिकॉज मैमल्स एक ऐसे बंदे हैं जिनमें प्योरली वो लोग वीवीपेरस ही होते हैं। वीवीपेरस मतलब who give directly birth to the young ones, VV मतलब directly give birth to the young ones, अंडे नहीं देते। कौन है? अजी वेल, मैमल है अपना, मिल गया इसी यार। Okay, development of egg without fertilization, लीजिए ये वाला भी करवाया हुआ है, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है ये। ये है हमारा पार्थेनोजेनेसिस, जहां पे फर्टिलाइजेशन नहीं होता और अपने आप बेबी प्रोड्यूस हो जाता है। Next, the function of egg cell is, egg cell का काम क्या होता है? सबसे पहली बात तो ये कि उसको स्पर्म के साथ फ्यूज करना है, मतलब उसके अंदर half the number of chromosome तो होने चाहिए। तो देखते हैं, यस लिखा हुआ है कि भाई हैप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम होता है, वेरी गुड, ये स्टेटमेंट करेक्ट लग रहा है। Next, it provide most of the cytoplasm of the embryo, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जो स्पर्म होता है वो सिर्फ न्यूक्लियस देता है, पर जो साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस दोनों कौन देता है? मेरा एग सेल देता है, ठीक है। सो ऑफ कोर्स ही बात है, साइटोप्लाज्म भी मेरा एग सेल देता है, ये बात सेट कर लो दिमाग में, ठीक है। It supplies food for the, uh, food, supplies food reserve for the embryo, ये भी बात सही है। ये एक्चुअली हम लोग देखेंगे, ये हम लोग चैप्टर नंबर 3 में डिस्कस करेंगे, तब आपको और विस्तार में बताऊंगा। सारे आंसर करेक्ट है, so my answer is all of the above. Phyllotaxy, again ये वाला जो क्वेश्चन है वो स्टैंडर्ड 11 से है, मैंने आपको पहले ही बताया है कि भाई अपने बहुत सारे चैप्टर्स को मिक्स कर रहे हैं। तो फाइलोटैक्सी क्या है? It is a mode of, uh, leaf arrangement on stem. Stem के ऊपर किस तरीके से लीफ अरेंज रहती है, that is called as your phyllotaxy. Next, when the gynoecium is present in the topmost, मतलब कि फीमेल सबसे ऊपर होती है तो उसको क्या बोला जाता है? देखो फीमेल जब सबसे नीचे होती है उसको एपिगाइनस बोला जाता है, जब सबसे ऊपर होती है उसको बोला जाता है हाइपोगाइनस। डी, ये भी हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 2 में, मैं थोड़ा बहुत बताऊंगा क्योंकि इसका एक्चुअल जो, अ, कॉन्सेप्ट है वो स्टैंडर्ड 11th में बताया गया है, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट में, ठीक है। तो ये मॉर्फो का क्वेश्चन है। नेक्स्ट, इन एप, लो भैया एपिगाइनस फ्लावर वापस आ गया। एपिगाइनस में क्या होता है, ओवेरी सबसे नीचे होती है और बाकी सारे मतलब मेल पार्ट, कैलेक्स, कोरोला सब ऊपर होते हैं। So anything is matching, yes B वाला मैच कर रहा है। Calyx, corolla, androecium all are superior, सब ऊपर होते हैं, ओवेरी बेचारा नीचे पहुंच जाता है। Next, true fruit, again true fruit, again this is your standard eleventh, eleventh standard का है ये, मॉर्फो का क्वेश्चन है, ठीक है। और थोड़ा बहुत अपने ये चैप्टर नंबर 2 में भी देखेंगे, देख रहे हो चैप्टर नंबर 2 कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Okay, it is basically develop from the ovary, correct. Berries के बारे में बात करें, बेरी भी एक सॉर्ट ऑफ फ्रूट ही है। आपने बेरी खाया होगा तो आपको पता ही होगा कि उसमें बहुत सारे, वो पहली बात तो ये है कि वो फ्लैशी है, ड्राई नहीं है वो, ठीक है, वो ड्राई फ्रूट्स जैसा नहीं है, वो फ्लैशी जैसा, ठीक है। तो पहला ऑप्शन तो ए और बी, अच्छा सी भी मैच, डी भी मैच खा रहा है, चलो ठीक है, ओके। कितने सीड्स होते हैं? तो yes they are multi seeded, बहुत सारे सीड्स हमें उसके अंदर देखने को मिल जाता है, so they are multi seeded, so my option will be A. False fruit develop from, अच्छा <clears throat> फॉल्स फ्रूट कहां से डेवलप होता है? ओवेरी से नहीं होता, ठीक है। कंप्लीट फ्लावर, पूरे फ्लावर से थोड़ी कोई फ्रूट बन सकता है। Any floral part excluding ovary, any, any में बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, तो ये भी उतना पिक्यूलर ऑप्शन नहीं है, मतलब हाँ लग रहा है बट 50-50, ओके, बट ज्यादा प्रोबेबल मुझे नन ऑफ दिस लग रहा है, बिकॉज, uh, कोई भी फ्लोरल पार्ट से नहीं बनता। मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि सेपल से आप फ्रूट बना दो, है ना, या उसके पेडिसल से फ्रूट बना दो, ऐसा पॉसिबल तो है नहीं। So none of the above will be the better option. Okay, in angiospermic life cycle, okay, ये भी आप लोगों ने स्टैंडर्ड 11th में देखा होगा। स्टैंडर्ड 11th का ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था that the gametophytic is dependent on sporophytic.
ठीक है, ये अभी मैं आपको डायरेक्टली आंसर ही बता दे रहा हूं ये वाले, ये वाले क्वेश्चन का, क्योंकि इसके लिए आपको इलेवेंथ का एक क्रुक लास्ट वाला एक पार्ट पता रहना बहुत जरूरी है। ठीक है, okay, life span of parrot, ये साफ-साफ लिखाया था कि भाई ये वाला हमारे इस चैप्टर से डायरेक्ट क्वेश्चन है। ठीक है, 140 इयर्स का होता है इसका लाइफ स्पैन। ओके, यहां पे बोला गया है डिक्रीजिंग ऑर्डर, मतलब सबसे बड़े से सबसे छोटे पे जाना है। पहले मैं लिख देता हूं क्रोकोडाइल का होता है 60 इयर्स, फिर उसके बाद डॉग का होता है 22 जो एनसीईआरटी बोलती है, क्रो का होता है 15 साल और पैरेट का होता है 140, तो मतलब सबसे ज्यादा होता है पैरेट का, तो 4 सबसे बड़ा है, चलो दो तो आ गए। फिर उसके बाद क्रोकोडाइल, ओके जी, उसके बाद आ जाता है डॉग, मतलब ये वाला। चलो नेक्स्ट, ये क्या है? मैं यार देख के पता चल रहा है। सबसे पहली बात तो ये कि ये ईस्ट है और ईस्ट के ऊपर से बर्ड निकल रहा है। ठीक है, so it is birding in east, खत्म। Okay next, hmm, asexual reproduction is common among all except unicellular organism, हाँ जी करते हैं, प्लांट्स विद सिंपल ऑर्गेनाइजेशन, हाँ जी करते हैं, एनिमल विद सिंपल ऑर्गेनाइजेशन, हाँ जी करते हैं, एनिमल विद कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन नहीं करते हैं, तो my answer will be D. अच्छा है, क्वेश्चन वाज सिंपल। ओके, ये क्या है भाई? इरेगुलर शेप स्ट्रक्चर है, तो देख के पता चल रहा है, आगे तो कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, हम देख रहे हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक पेरेंट था, वहां से दो बच्चे बन रहे हैं, तो दो बच्चे मतलब ये बाइनरी फिशन है, और ये किसमें हो रहा है? इरेगुलर शेप स्ट्रक्चर है, तो of course this is an amoeba. Next, okay, binary fission is seen in amoeba में भी देखने को मिल जाता है, बराबर। इरेगुलर फिशन मैंने बताया था कि भाई इरेगुलर शेप का होता है तो इरेगुलर फिशन है। पैरामीशियम, हाँ जी, पैरामीशियम में ट्रांसवर्स फिशन होता है, मतलब बिल्कुल इस तरीके से कटाया जाता है। ओके, वॉर्टिसेला उसमें भी होता है, so the answer will be all of this. Next, hmm, okay, यहां पे लिखा हुआ है कि भाई फॉल्स स्टेटमेंट ढूंढना है। ईस्ट अनइक्वल डिवीजन करता है, हाँ जी बिल्कुल, बर्ड फॉर्मेशन के टाइम पे पेरेंट बड़ा होता है, बर्ड उसके ऊपर छोटा सा होता है, unequal division. When offspring is produced in single, uh, by a single parent with or without the involvement of gamete, it is called as reproduction by asexual. ये स्टेटमेंट भी मुझे करेक्ट साउंड कर रहा है, परफेक्ट है। Next, size of crow and parrot are not very different, बिल्कुल, क्योंकि दोनों ही एव से बिलोंग कर रहे हैं, ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल एक जैसी साइज है। Yet their life span show a wide difference, बिल्कुल सही है, बिकॉज पैरेट जो है वो 140 साल जीता है, वेरस क्रोज के बारे में बात करें तो वो 15, हालांकि दोनों का साइज अप्रॉक्स अप्रॉक्स सेम है। ठीक है, ये स्टेटमेंट भी जेन्युइन है। Next, in binary fission cell division in unequal part, बिल्कुल नहीं, इक्वल पार्ट में डिवाइड होता है। बाइनरी फिजन का ये रूल था कि भाई आपके पास एक अमीबा है, वो जब डिवाइड होगा तो टू इक्वल हाफ में डिवाइड होगा। So your answer will be C, कि भाई ओनली जो डी वाला है वो गलत है।
नेक्स्ट, आहा, ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है भाई। पेनिसिलियम जो है वो कोनिडिया बनाता है, हाइड्रा जो है वो एक्सोजिनस बर्ड बनाता है। आप लोगों को पता रहेगा कि बॉडी के बाहर वो एक छोटा सा बर्ड बना रहा था। फिर स्पॉन्जी जो है वो गैम्यूल्स बनाता है, ये भी सिंपल है। और पैरामीशियम जो है वो बाइनरी फिशन करता है, ये भी सिंपल है। भाई साहब ये तो स्ट्रेट क्वेश्चन था। ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी। हेलो जी भाई, बहुत सिंपल है, बहुत simple. Next, which are the unit of the vegetative propagation in plants? Vegetative propagation ढंग से यदि आप देखना चाहो तो आप स्टैंडर्ड इलेवेंथ में of course morphology in flowering plants देख सकते हो, बट पहले यहाँ पे थोड़ा सा solve करते हैं। हाँ जी, रनर्स है, राइजोम है, सकर्स है, बल्ब्स है, ट्यूबर है, ऑफसेट है, वही सारे के सारे तो है, सारे के सारे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में आते हैं, तो answer will be all of this. Next, hmm, match the following. अरे ये तो अगेवी है, बहुत बार आ गया भाई, अगेवी बल्बिल बनाता है, ठीक है, ये लीजिए, ठीक है। ये भी, ये ब्रायोफाइलम है, लीफ बड आप देख सकते हो, ऊपर लीफ बड निकला है, तो भैया जी ये भी करेक्ट है। और ये तो ऑफसेट है, वाटर हाइसिंथ, लो भैया ये भी बिल्कुल स्ट्रेट दे दिया। ए का वन, बी का टू, सी का three, answer will be B, simple as that. Okay, मैं मानता हूं इसमें बहुत सारे अलग-अलग चैप्टर्स के क्वेश्चन थे, थोड़े बहुत यू कैन से कि थोड़ा बहुत इसीलिए आपको टफ लगा होगा, बट डोंट वरी गाइज, एक pure pure utterly reproduction in organism जो हमारे एनसीईआरटी में मौजूद है उसका भी एक छोटा सा पीपीटी आपको पहुंच जाएगा जो आप solve करोगे और उसमें से सौ प्रतिशत आंसर्स आएंगे, ठीक है। अब लेक्चर टू के लिए रेडी हो जाइए। We will learn about the reproduction in angiosperms, ठीक है। बहुत ज्यादा ट्रिकी है, आराम से समझ में आ जाएगा। समझ में आ गया हो तो लाइक बटन दबा दीजिए। Till then, peace out.